Hello friends, welcome to my channel Padhai Likhai. आज हम नाग सांप, जिसे Naja कहा जाता है, उसकी, उसे पहचानना सीखेंगे। तो जो नाग सांप होता है उसका जो साइंटिफिक नेम है वो है Naja। इसका सामान्य नाम होता है कोबरा और नाग। अगर आप इस सांप को देखेंगे तो ये आपको कुछ मोटा दिखाई देता है और इसकी टेल जो होती है, पूंछ जो होती है, वो छोटी होती है। इसका जो साइज़ होता है वो चार दशमलव नौ फीट से लेके सात फीट तक हो सकता है। इसका नेचर कैसा है, ये वेनमस होता है और इसका जो जहर है वो न्यूरोटॉक्सिक होता है। न्यूरोटॉक्सिक का मतलब, न्यूरोटॉक्सिक का मतलब होता है कि यह आपके नर्वस सिस्टम को, तंत्रिका तंत्र को क्या करता है, प्रभावित करता है। कैसे प्रभावित करता है, तो ये आपके तंत्रिका तंत्र में जो कैल्शियम आयन चैनल और पोटेशियम आयन चैनल्स होते हैं उनको ब्लॉक कर देता है। तो फिर एक नर्व से दूसरे नर्व जो है सिग्नल्स पास नहीं होते और आपका जो नर्वस सिस्टम है वो प्रभावित होता है और इससे आपकी डेथ हो सकती है। जब भी हमको किसी सांप को पहचानना हो तो हमको उसके हेड को बारीकी से देखना पड़ता है। तो जो नाग सांप होता है इसका जो हेड होता है वो चौड़ा होता है। आप देख पा रहे होंगे इसका हेड कैसा है, चौड़ा है, ठीक है। अब इसके हेड में और इसका स्नाउट जो है, ये आपको स्नाउट जो है वो राउंड दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब इसको पहचानना है आपको तो फिर आपको क्या देखना पड़ेगा, एक तो होता है इसके नेक में मार्क पाया जाता है। तो अगर नेक में मार्क, अगर सिंगल मार्क है, आपको ये सिंगल राउंड दिखाई दे रहा है, तो अगर सिंगल मार्क है तो इसे कहते हैं मोनोसिलेट मार्क। और अगर यही मार्क डबल है, जैसे यहाँ पे डबल आपको मार्क दिखाई दे रहा है और आपस में इसका कनेक्शन है, तो इसे कहते हैं बाइनोसिलेट मार्क या स्पेक्टिकल मार्क भी कहा जाता है। दूसरा, इसके हेड में आपको फिर स्केल्स को देखना होता है। तो यहाँ पर मैंने आपको पहले भी सिखाया है कि माउथ के ऊपर जो स्केल्स होती हैं उसको क्या बोलते हैं, सुप्रा लेबियल स्केल बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें जो तीसरे नंबर की सुप्रा लेबियल स्केल होती है, यहाँ पर देखिए आप, ये रोस्ट्रल snake स्केल है। इसके बाद ये जो स्केल है इसको सुप्रा लेबियल स्केल कहेंगे। तो ये पहले नंबर का सुप्रा लेबियल स्केल है, दूसरे नंबर का है और ये तीसरे नंबर का है। तीसरे नंबर को अगर आप ध्यान से देखिए तो ये नॉस्ट्रिल को भी टच कर रहा है और आँखों को भी टच कर रहा है। तो ये जो है नाग सांप को पहचानने का स्पेसिफिक तरीका है। अगर आपको तीसरा सुप्रालेबियल स्केल आँख और नाक को टच करता हुआ दिखाई दे रहा है तो ये जो है नाग हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा ये कोरल भी हो सकता है। तो फिर नाग है कैसे करके कैसे पता चलेगा, तो नाग है पता लगाने के लिए हमको ये, ये जो नाग होते हैं ये क्या बनाते हैं, हुड का फॉर्मेशन करते हैं या फन बनाते हैं। तो अगर ये अपनी सेफेलिक रिब को स्ट्रेट करके यहाँ पे अपनी नेक को डायलेट कर लेते हैं और फन बना लेते हैं तो फिर ये नाग है, ठीक है।
इसके अलावा आप देखेंगे कि इसके हेड में, यहाँ पर हेड रीजन में ये जो टेम्पोरल रीजन है, यहाँ पर स्वेलिंग होती है। ये जो आपको उभरा हुआ स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, थोड़ा उभार होता है यहाँ पर, ठीक है। इसे स्वेलिंग इन टेम्पोरल रीजन कहा जाता है। इसकी जो प्यूपिल होती है वो कैसी होती है, गोल होती है, राउंड होती है। तो इस तरीके से आप नाग सांप को पहचान सकते हैं। आप इस पिक्चर में और अच्छे से देख सकते हैं कि यहाँ पर ये नॉस्ट्रिल है, ये आँख है और ये पहला स्केल है सुप्रालेबियल, दूसरा और ये तीसरा। ये आँखों को क्या कर रहा है, और आँख और नाक दोनों को क्या कर रहा है, टच कर रहा है, ठीक है। और ये उभार आपको अच्छे से दिखाई पड़ रहा होगा यहाँ पे, ये टेम्पोरल जो रीजन है वहाँ पर ये थोड़ा फुला हुआ दिखता है इसका हेड, ठीक। तो इस तरीके से आप नाग को पहचान सकते हैं। अगर आपके कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Thank you.